नमस्कार में साक्षी MNS News Live में आप सबी का स्वागत करती हूँ आईए आज कुछ खास कबर देखते हैं अंशाकारी महिला पूर्षों ने अधिकालियों पर निकाला गुस्सा पानी देने की मांग इट्या डोह का पानी जरी तलाब में छोड़कर डाई हजार हेक्टीय जमिन को सीचाई की विवस्ता करने की मांग को लेकर मंगलवार से लाकंदो तहसल के ग्राम मुर्जा में शुरू किया गया भूख हरताल पर अन्शाकारियों का गुस्सा तब फुटा जब तहसलदार और जल संचिन के अधिकारी सिर्फ केवर आश्वसन देने की टाल मटोल बात कर रहे थे अन्शाकारियों ने अधिकारियों को आड़े हाथ लेकर इटिया डोह परियोजना का पानी जरी तलाब में छोड़कर खेती के लिप पानी उपलब कराने की पुर्जोर मांग रखी गई माना बिंदो दहीवले के नेतरुद्व में पाईडी जरी के साथ परिसर के महिला पुर्षों ने आमरन अंशन मंगलवार से शुडू किया है वीगर दो दिन तक सरकार की और से कोई कारवाई नहीं की गई अंशन के तिसरे दिन लाखंदूर के तैसलदार महले और पागबंधारे विभाग के उपविभाग की अभियनता इमानदार ने अपुषन मंडप को भड़ देकर अंशाकारियों के साथ चर्चा की भूग घर्टाल पपेटे माना बिंदू दही वले के साथ साथ मंडप में उपस्तित महिला पुर्शों ने दोनों अधिकारियों को जमकर खिचाई करते हुए पानी की मांगी बताय गया कि जरी तलाब से धाई हजार हेक्टेर शेत्र को सिचाई कराने हेतु करीब 92 करोड रुपेओ की योजना विगेद 25 वर्ष पहले ही बनाई गई थी लेकिन सरकार और पुष्जा प्रशाशन की लापरवाही से ही है योजना अब तक अधन में लड़की है कई बार मांग की गई लेकिन आश्राशन के सिवाय कुछ नहीं दिया गया आईए देखते हमारे भंडारा ब्यूरो हेट निशान लांजवार की खास ख़बर अमेनेस में उसके लिए भंडारा जिले के लाखान दूरता सिलके जरी गाव का ये जरी तलाव है करीबन देड़ सो एकर खेतरे के अंदर ये विश्तिन तलाव है बहुत बड़ा तलाव है बारिस का पानी यहां जमा होता है और इस पानी के वज़े से जरी गाव से लेकर करीबन पंदरा से बीस गाव के धाई हजार हेक्टेर से भी ज़्यादा छेतरे को सिचाई की जाती है लेकिन पिछले तीस से पहती सालों से इस तलाव की दुरदर्शा हो रही है प्रशासन और शासन की तरब से कोई देख भाल नहीं हो रही है पानी की यहाँ जो जमा होना चीए पानी पानी होता नहीं बारिस का पानी ऐसा ही निकल जाता है और कही वर्सों से इसकी मांग की गई है लेकिन यहाँ प्रशासन बिल्कुल ध्यान नहीं देरा आप देख सकते हो बहुत बड़ा तलाव है बहुत बड़े तलाव के अंदर आज की स्थिति में बारिस खत्म होने को अभी समय बाकी है लेकिन तलाव के अंदर पानी नहीं है क्योंकि यहाँ पानी की जमा जो होता है पानी पानी जमा नहीं हो सकता है मतलब छोटे चोटे नहरे बनी हुए लेकिन नहरे में अभी पानी नहीं है क्योंकि तलाव के अंदर पानी नहीं है पिछली 2002 में बहुत बड़ा अंदोलन यहां पर किया गया था यहां के सरकार कांग्रेश की थी हमारे यहां के पालक मंत्री अनिस आमजित है उस पेरेश में उन्होंने इस तलाव के खोली करन करना और इटाड़ों का पानी इस तलाव के अंदर लाने की बात कही थी इसका इस्टेमेट भी मंजूर किया गया था लेकिन सिफ कागजात पर इस्टेमेट बना है वास्तों में अभी तक इटाड़ों का पानी ज़री तलाव के अंदर नहीं लाया गया मसलें यहां कि यहां व्यवास्ता तो सरकार की मन्शा बिल्कुल नहीं है व्यवास्ता करने की किसानों को पानी देने के मन्शा बिल्कुल नहीं है इस वज़ा से बारिस के पानी के उपर निर्बर जो खेती होती है आखरी के एक पानी के लिए यहां के हजारों किसानों की फसल डूपती है उनके हाथ में फसल आती है फसले बरबाद हो जाती है अगर एक आखरी का पानी मिल जाए तो यहां के हजारों किसानों का इसका लाव मिल शकता है करिबं 2,500 seinen bar हर 6 शिचयान के आचखता है लेकिन जरूज रत है प्रशाषण को और शाषण को निरभरता से निच्यता से यहां इटीयाडव का पानि इस तलाव के अदर लाना और यहां पानी लाकर यहां का पानि किसानों को पहुंचाना क्या राज्य की सरकार इटियादोगों का फ़ानी इमानदारी के साथ इस तलाव के अंदर लाने वाली है और यहां लाकर यहां की तलाव के नीचे जो धाई हजार 16 जो सिचाय के अंदर आ सकता है उसको पानी की उपलवदा करवा के दे सकती है यह सवाल सबसे ब आने वाले अधिविशेंड में इसका कुछ लाव सरकार इन किसानों को देगी किया यह भी एक सवाल यहाँ पर खड़ा होता है सबसे बड़ी मांग यह है किसानों की कि इटाइड़ों का पानी जल से जल इस जरह तलाव के अंदर लाना और इस जरह तलाव के माद्यम से धाई हजार हेक्टर शेतर को शिचाय के अंदर लाकर यहाँ के किसानों को सुझलाम सुपलाम बनाना यह प्रमुकता से मांग है मनिशाद लांजवार, MNS News बंडारा तो खबरों में आज की लिए बस इतना ही MNS News लाइफ देखने के लिए MNS Hindi आप प्ले स्टोर से आज ही राउनलोड करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें तब तब के लिए धन्यवाद